Hello friends and welcome back to Chikki's Biology, another video tutorial. In this video tutorial, I am going to discuss about after B.S.C. Chemistry, pharma job is good or bad. आज हम लोग बात करेंगे कि अगर आप लोगोंने B.S.C. Chemistry course किया है, तो इसके बाद आप लोगों को pharma industry में job करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, इस पे हम discuss करेंगे. वो सारे students जो हैं, अपना B.S.C. course कर लेते हैं, chemistry stream में, और इसके बाद वो लोग pharma company में switch कर जाते हैं, या pharma company में वो लोग चले जाते हैं, बट उन लोगों को वहाँ की reality का पता नहीं होता. तो friends, अगर आप लोगोंने अपना B.S.C. chemistry course किया है, और आप लोग सोच रहे हैं pharma company में job करना, या आप लोग pharma company में जाना चाह रहे हैं, तो आप लोग यह सही नहीं सोच रहे हैं, क्योंकि अगर आप लोग B.S.C. के बाद pharma company में job करते हैं, तो वोहाँ पर जो आप लोगों की growth होती है, वो एक limit में होती है, या एक restricted आप लोगों की growth वहाँ पर होती है, बट अगर आप लोग B.S.C. करने के बाद में आप लोग M.S.C. कोर्स करें, और M.S.C. करने के बाद आप लोग pharma company में switch करें, तो वहाँ पर आप लोगों की growth better होती है, अगर आप लोग B.S.C. के बाद में यह पर जा रहे हैं, अगर हम इसका comparison करें, तो अगर सेन्ड से B.S.C. के बाद आप लोगों को नहीं जाना है pharma company में, आप लोगों को M.S.C. के बाद में ही pharma company में जाना है, और अगर आप लोगों ने BSC chemistry course किया है सीम पर तो भी आप लोगों को pharma company में नहीं जाना है और अगर आप लोगोंने BSC pharmaceutical chemistry course किया है या आप लोगोंने BSC जो course है तो किसी भी chemistry stream से किया है तो आप लोगों को उसके बाद में MSC course करना चाहिए MST course को करने के बाद ही आप लोगों को pharma company में जाना चाहिए चुकि pharma company में अगर आप लोग master course के बाद में जाते हैं तो आप लोगों की जो growth होती है वो बहुत ही अच्छी होती है और आप लोगों को वहाँ पे job satisfaction मिलता है बट BSC के बाद आप लोगों की जो growth होती है वो भी वहाँ पे limited होती है और आप लोगों की जो salary होती है वो भी वहाँ पे बेकार होती है अच्छी नहीं होती है और आप लोगों अगर MST के बाद वहाँ पे जाते हैं तो आप लोगों की salary वहाँ पे अच्छी होती है आप लोगों की जो पोस्ट होती है वो भी आप लोगों की इच्छी होती है और आप लोगों को वहाँ पे लोग रिस्पेक्ट भी देते हैं तो BSC एक Natural Degree है आप लोग जानते हैं और BSC के बाद में बहुत सारे स्टुडेंट्स जो है वो फारमा कमपनी में चले जाते हैं और वहाँ पे जब वह लोग जोब करते हैं तो उसके बाद उन लोगों को लगता है कि यार MSC करना चाहिए था MSC के बाद में फिर हमें यहाँ पे आना चाहिए था तो हमारी growth बहुत अच्छी होती और उसके बाद में वो लोग फिर वहाँ से job करते करते फिर उन लोगों के लिए वहाँ से निकलना बहुत ही मुस्किल हो जाता है कि वो लोग दुबारा से फिर वहाँ से निकलें उसके बाद MSC करें फिर वो लोग वहाँ पे जाएं तो यह थोड़ा सा टीपिकल उन लोगों के लिए हो जाता है तो आप लोग फर्स्ट अपना जो आप लोगों की study है आप लोगों का BSC है उसके बाद आप लोग MSC करें MSC करने के बाद आप लोग finally फार्मा कमपनी में जाएं तो आप लोगों के लिए अच्छा होगा अगर आप लोग BSC आप लोगों ने किया है और उसके बाद आप लोग फार्मा कमपनी में चले गए देन उसके बाद अगर आप लोग सोच रहे हैं कि मैं महां से निकल जाओंगा या महां से switch करके देन में फिर MSC करूंगा और फिर MSC करने के पाद फिर मैं दुबारा फार्मा कमपनी में जाओंगा तो ये आप लोगों के लिए एक सीम्पल प्रोसस नहीं है ये टीपिकल है और आप लोगी यहां पर इसमें फस जाएंगे और आप लोगों के लिए जो प्रोब्लम सोंगी हो वह थी जादा वहां पर हो जाएंगी तो आप लोगों के लिए यही सबसे इचा होता है कि आप लोग फर्स्ट अपनी स्टेडी कंप्लीट करें बीसी कोर्स करें दैने में सी करें उसके बाद फार्मा कंपनी में जाएं वहां पर आप लोगों को रेपुटेटीड एक पोस्ट मिलेगी और आप लोगों को महाँ पे असिस्टेंट मेनेजर आप लोगों को टीपीटी मेनेजर महाँ पे बना दिया जाता है। जिसकी सेलरी भी आप लोगों को 40,000 से एक बब वहां पे पे पर कंपनी पे करती हैं और BSc I Sierrakal लोगों ने किया है तो आप लोग ये आप लोग भूल जाएं कि आप लोगों की वहाँ पे ग्रोथ होगी आप लोगों की वहाँ पे ग्रोथ नहीं होगी क्योंकि अगर आप लोगों ने BSC course किया है तो आप लोगों को 5-year का experience की जगह पे आप लोगों को वहाँ पे 7-8 year लग जाएंगे तब चाहिए आप लोगों पे ची पोस्ट पे जाएंगे गर आप लोग बेचलर पोर्स के बाद महां पे चले गई हैं तो यह भी वहाँ पे एक डिमेर मेजर बनेंगे तो आप लोगों को 0-7 या 8 या 10-year का experience आप लोगों को महाँ पे चाहिएगा या आप लोगों का महाँ पे इतना time आप लोगों को देना पड़ेगा यह सभी points हैं यह सभी आप लोगों के लिए एक important और crucial जो मैंने points आप लोगों के साथ में discuss किये आप लोगों के एक major और crucial role play करेंगे So I hope friends यह वीडियो आप लोगों के लिए एक आप लोगों को right path provide कराएगी So इस वीडियो से related अगर आप लोगों का कोई question है कोई query है या आप लोगों के मन में कोई doubt है तो आप लोग उसको वीडियो के नीचे comment box में जरूर टाइप करें और आप लोग मेरे साथ में connect हो सकते हैं चिकीज बाइलोजी के facebook page के साथ चिकीज बाइलोजी के instagram account के साथ जिसकी link में हमेशा ही आप लोगों को अपनी सब्वी वीडियो के description box में provide कराता हूं और बहुत सारी जो mnc company होती है वो bsc chemistry students को job देती भी नहीं है msc chemistry students को generally job देती है जो domestic plant होते हैं वो bsc chemistry students को job दे देते हैं और जो mnc company होती है वो job नहीं लेती जोगी उन लोगों को चाहिए master students तो आप लोग पहले bsc करें then msc करें उसके बाद आप लोग किसी भी mnc company में जाएं जो अची company होती है mnc company multinational company उनमें आप लोग जाएंगे तो वहाँ पे आप लोगों को अच्छा पेकिती मिलेगा अच्छी job आप लोगों को मिलेगी तो thank you friends thank you for watching और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe जरूर कर ले